झारखंड में अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग केस में जेल में बंद prem prakash को अब जमीन घोटाला केस में भी गिरफ्तार किया गया है। ED ने इससे पहले prem prakash को प्रोडक्शन रिमांड पर लिया था। prem prakash को पिछले साल ही साहिबगंज में हुए 1000 करोड़ रुपए के अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार किया गया था। हाल ही में prem prakash से प्रवर्तन निदेशालय ने रांची में हुए जमीन घोटाला केस के सिलसिले में पूछताछ की थी। सूत्रों के मुताबिक prem prakash को फर्जी कागजातों के जरिए करोड़ों की जमीन की अवैध तरीके से खरीद बिक्री की पूरी जानकारी थी। ED ने रांची में जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में, में prem prakash को पहले ही प्रोडक्शन रिमांड पर लिया था। अवैध खनन केस में जेल में बंद prem prakash अब जमीन घोटाला केस में भी आरोपी है। बीते 3 और 4 अगस्त को ED के अधिकारियों ने जेल में ही prem prakash से पूछताछ की थी। दरअसल ED ने पीएमएलए कोर्ट को बताया कि prem prakash के पास इस बात की जानकारी थी कि रांची में फर्जी कागजात तैयार करने वाला गिरोह है। इस गिरोह के द्वारा जिस जमीन की फर्जी डीड तैयार की गई थी, उसे गलत तरीके से prem prakash ने अपने करीबी पुनीत भार्गव के नाम करा लिया, जिसके बाद पुनीत ने इसे विष्णु अग्रवाल को बेचा था। जमीन के इस डील में prem prakash को 1.5 करोड़ रुपए मिले थे। ED ने इससे जुड़ा साक्ष्य भी रांची की विशेष पीएमएलए कोर्ट की दिया। गौरतलब है कि रांची भूमि घोटाला केस में अब तक ED रांची के पूर्व डीसी छवि रंजन और कारोबारी विष्णु अग्रवाल सहित पीपी को मिलकर कुल 14 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। केस की जांच पिछले एक साल से चल रही है। पिछले साल ED ने नवंबर में कारोबारी विष्णु अग्रवाल के ठिकानों पर छापा मारा था। इसी वर्ष 13 अप्रैल को ED ने पूर्व रांची डीसी और तत्कालीन समाज कल्याण निदेशक छवि रंजन के जमशेदपुर स्थित घर के अलावा रांची, सिमडेगा और हजारीबाग के कई ठिकानों पर छापा मारा था। उसी दिन 7 लोग गिरफ्तार किए गए थे। नेताओं व नौकरशाहों का करीबी prem prakash गत वर्ष 25 अगस्त को गिरफ्तार हुआ था। वो अवैध खनन का मास्टरमाइंड रहा है। साहिबगंज में पत्थर धुलाई करने वाली कंपनी सीटीएस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का निदेशक संजय चौधरी prem prakash का करीबी था। संजय चौधरी की कंपनी ने बिना परिवहन व खनन चालान के करीब 100 करोड़ के अवैध पत्थर का परिवहन करवाया था।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।